मैं शिखा श्रीवास्तव, मेरे चैनल Shikha's Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज फिर मैं आपके लिए बिल्कुल नया वीडियो लेकर आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
केवल दो ही इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल करके आज हम बनाने वाले हैं आइसक्रीम। बिना किसी मशीन के आज हम बनाएँगे इस आइसक्रीम को। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, जितनी सुंदर ये दिखने में लग रही है, यकीन मानिए खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी है। आप अपने पसंद के कोई भी फ्लेवर की आइसक्रीम इस तरीके से बना सकते हैं। तो आपको इस वीडियो को पूरे एंड तक देखना है ताकि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी तरह से समझ में आए। तो आप देख सकते हैं कितना सुंदर मैंने इसे स्कूप आउट किया है और बस पिस्ते से थोड़ा सा इसे गार्निश कर रही हूँ। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, इस आइसक्रीम में हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है और इस आइसक्रीम को हमें किस तरह से प्रिपेयर करना। तो इस आइसक्रीम को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने हाफ लीटर मिल्क लिया है। दूध अच्छा बढ़िया गाढ़ा होना चाहिए, मैंने भी फुल फैट मिल्क लिया है। सबसे पहले तो दूध को हमें गर्म होने रखना है और कम से कम तीन से चार मिनट तक के हमें दूध को अच्छी तरह से उबालना है। इस आइसक्रीम को बनाने के लिए आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि आइसक्रीम बीटर की ज़रूरत पड़ेगी या किसी मशीन की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत आसानी से हम इस आइसक्रीम को तैयार कर सकते हैं। और बस गर्मी का मौसम तो आ ही गया है दोस्तों, मैंने आपके साथ तरह-तरह की आइसक्रीम की रेसिपी शेयर की है जिसे आप सब लोगों ने बहुत पसंद किया है। और आज जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ दोस्तों, उसमें तो आपको आइसक्रीम बीटर किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई स्पेशल पाउडर चाहिए। दूध और गेहूं का आटा तो ज़्यादातर सभी के घर पर होता है। तो दूध को चार मिनट तक के ज़्यादा उबाल लें। और यहाँ पर लिया है मैंने टू टेबल स्पून गेहूं का आटा और इस आटे को आपको आधा कप दूध में अच्छी तरह से डिज़ोल्व करना है। दूध मैंने रूम टेम्परेचर पे रखा हुआ लिया है, बहुत ज़्यादा गर्म दूध ना लें, फ्रीज का ठंडा दूध भी ना लें, नहीं तो इसमें लम्स आ जाएँगे, गुठलियाँ पड़ जाएँगी। खूब अच्छी तरह से आटे को दूध में घोल लेना है ताकि गुठलियाँ ना पड़ने पाएँ। और फिर इस घोल को हमें डालना है उबलते हुए दूध में। तो दूध को उबलते हुए चार मिनट पूरे हो चुके हैं। बढ़िया स्लो फ्लेम पे दूध उबल रहा है। और अब ये जो गेहूं के आटे का हमने जो घोल तैयार किया है उसे आपको इसमें डालना है ताकि गेहूं का जो आटा है वो भी अच्छी तरह से पक जाए। इससे हमारे आइसक्रीम में स्वाद तो आएगा ही, साथ ही साथ आइसक्रीम में गाढ़ापन भी आएगा, दूध में बढ़िया अच्छा गाढ़ापन भी आएगा। तो आप देख सकते हैं कि मैं इसे बीच-बीच में ऐसे चलाती जा रही हूँ। कम से कम सात से आठ मिनट तक आपको इसे स्लो फ्लेम पर पकाना है। और अब इसमें हम डालेंगे शक्कर। तो यहाँ पर मैंने पचास ग्राम के करीब शक्कर ली है। आप लोग थोड़ी मीठी आइसक्रीम खाते हैं तो दो चम्मच शक्कर और भी डाल सकते हैं।
अब हम यहाँ पे डालेंगे एसेंस। <clears throat> यदि आप वैनिला एसेंस बना रहे हैं दोस्तों तो आपको डालना है वन टीस्पून वैनिला एसेंस। और मान लीजिए आप किसी और फ्लेवर की बनाना चाह रहे हैं, मान लीजिए आप ऑरेंज फ्लेवर की बनाना चाह रहे हैं तो आप डालेंगे ऑरेंज एसेंस। आप पाइनएप्पल फ्लेवर की बनाना चाह रहे हैं तो आपको डालना है पाइनएप्पल इमल्शन। इमल्शन का मतलब क्या होता है दोस्तों? इमल्शन का मतलब होता है जिसमें एसेंस और कलर दोनों ही होते हैं, उसे हम कहते हैं इमल्शन। तो मान लीजिए आपने डाला स्ट्रॉबेरी इमल्शन तो आपको मिलेगी स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम। इमल्शन डाला है तो पिंक कलर भी आएगा, साथ ही साथ स्ट्रॉबेरी का फ्लेवर भी आएगा। तो बढ़िया <clears throat> एसेंस डालने के बाद आपको इसे कम से कम तीन से चार मिनट और अच्छी तरह से पका लेना है। यहाँ पर मैंने आइसक्रीम बनाने की ये मोल्ड्स आते हैं जो कि आपको किसी भी दुकान में, बर्तन के सामान की दुकान से ही मैंने इसे लिया है। सौ रुपये का ये डब्बा है दोस्तों, बहुत ही बढ़िया है क्योंकि बहुत अच्छी तरह से इसका ढक्कन लग जाता है, बिल्कुल अच्छी तरह से फिट हो जाता है। तो मैं तो हमेशा इसी में ही आइसक्रीम जमाती हूँ। और दोस्तों जब भी आप आइसक्रीम जमाएं और जल्दी है तो हमेशा एल्यूमिनियम के बर्तन का इस्तेमाल करें क्योंकि आइसक्रीम बहुत जल्दी सेट होती है। इसका ढक्कन जो है, इसका लीड जो है दोस्तों स्लाइडी है, बहुत ही अच्छी तरह से स्लाइड हो जाता है। तो 12 घंटे के बाद की शूटिंग है, मैंने रात को इसे जमाया था, सुबह आपको बता रही हूँ। अब इस आइसक्रीम को आपको फेंटना है। एक बड़ा कटोरी भरकर मैंने बिल्कुल फ्रेश ताज़ी ताज़ी मलाई ली है। आइसक्रीम को हमें फेंटना बहुत ज़रूरी है, यदि आप नहीं फेंटेंगे तो बहुत सारे आइस क्रिस्टल आ जाएंगे। तो बस इस आइसक्रीम को मैं निकालती जा रही हूँ इस डब्बे में से और इस ग्राइंडिंग जार में डाल रही हूँ। और कम से कम आप इसे तीन से चार मिनट तक अच्छी तरह से फेंट लें। फेंटने से इसमें आइस क्रिस्टल नहीं आते हैं। बहुत से लोगों को <clears throat> ये समस्या होती है कि हमारे आइसक्रीम में आइस क्रिस्टल आ रहे, इसका कारण ये है आप दूध पतला ना लें, बिल्कुल गाढ़ा दूध होना चाहिए। दूध को थोड़ा ज़्यादा देर पकाएं ताकि उसमें पानी का अंश बिल्कुल ना हो। और इस बैटर को खूब अच्छी तरह से आपको फेंटना है। तो मैंने इसे तीन से चार मिनट तक फेंट लिया है। उसके बाद ही आपको इसमें मलाई डालना है। मलाई डालकर आपको ज़्यादा नहीं फेंटना है, नहीं तो मलाई से मक्खन निकल जाएगा और फिर मक्खन के छोटे-छोटे गोले इस आइसक्रीम में आने लगेंगे। तो तीन चार मिनट मैंने फेंट लिया है और अब इसमें मैं मलाई को ऐड कर रही हूँ। जितनी बढ़िया आप कटोरी भरकर मलाई डालेंगे उतनी ही क्रीमी आपकी आइसक्रीम बनेगी। मलाई डालने के बाद वापस मैं इसे फेंट रही हूँ, सिर्फ एक से दो मिनट फेंटें और बढ़िया इस आइसक्रीम को सेट करने रखेंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने पसंद की किसी भी फ्लेवर की आइसक्रीम को बनाएं। यकीन मानिए दोस्तों बहुत ही बढ़िया आइसक्रीम बनेगी, आपको खुद को बड़ा मज़ा आएगा। वैसे मेरे चैनल पर आपको तरह-तरह की आइसक्रीम की रेसिपी मिलेगी जिसे आप सब लोगों ने बहुत ही पसंद किया है।
और ये आइसक्रीम तो बिल्कुल अलग है दोस्तों, बहुत ही साधारण चीज़ों से मैंने बताया है। थोड़ी सी मैं बारीक कटे हुए पिस्ते डाल रही हूँ ताकि आइसक्रीम में और भी बढ़िया स्वाद आए। आप चाहें तो कुछ ड्राई फ्रूट्स में बारीक कटे हुए काजू, अखरोट, चारोली डाल सकते हैं। ये देखिए मैं भी इसमें चारोली डाल रही हूँ। थोड़ी सी किशमिश डालेंगे और थोड़े से बारीक कटे हुए बादाम डालेंगे। तो मैंने अच्छे ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं ताकि आइसक्रीम को खाने में भी बड़ा मज़ा आए। और बस फ्रीजर में रखें, छः से सात घंटे में आइसक्रीम सेट हो जाएगी और फिर इसे आप सर्व करें। तो अब आप देख सकते हैं पूरे छः घंटे के बाद की शूटिंग है। आइसक्रीम बहुत अच्छी तरह से जम चुकी है। अब मैं आपको इसे स्कूप आउट करके दिखा रही हूँ। तो दोस्तों ये स्कूपर आप देख रहे हैं सबसे बेस्ट स्कूपर है। बहुत से स्कूपर आते हैं जिसमें रिंग लगी रहती है, स्प्रिंग लगी रहती है, वो टूट जाते हैं। ये एल्यूमिनियम का बना है, इसे भी मैंने बर्तन के सामान की दुकान से सौ रुपये का लिया है। आप देखिए इस तरह से स्कूप आउट करें, जितनी सुंदर ये दिखने में लग रही है ये खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। थोड़े से बारीक कटे पिस्ते और बादाम से इसे मैं गार्निश कर रही हूँ। तो ये हमारे गेहूं के आटे की आइसक्रीम बनकर बिल्कुल तैयार है।
तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो उसे दें आप एक छोटा सा लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल Shikha's Kitchen को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही कमेंट करके जरूर बताएं कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा।